आप सबका स्वागत है। हम देख पा रहे हैं हम आपके लिए नई वैकेंसीज, नई जानकारी और नया अपडेट आपके लिए लाते रहते हैं। तो इस बार भी हम आपके लिए नया एक अपडेट लेके आए हैं। तो दोस्तों आपकी Delhi Police की तरफ से आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, अभी एस एस सी ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है जो है आपके पास एमटीएस वैकेंसी, जिसके अंदर आपके पास दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहिए, जिसके अंदर हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं what ever अभी क्या आपके पास टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज रहने वाली है, कौन सी आपकी वेरियस पोस्ट्स आ रही हैं, आपको ऑनलाइन फॉर्म को किस तरह आपके पास फिल करना होगा, सिलेक्शन प्रोसेस आपका किस तरह रहने वाला है, एलिजिबल क्राइटेरिया आपके पास क्या रहेगा। दोस्तों सबसे बड़ी बात है वो है आपके पास एग्जाम पैटर्न, ये आप लोगों का एग्जाम पैटर्न किस तरह रहता है, एग्जाम syllabus आपके पास क्या रहेगा, क्या हमारे पास एग्जाम syllabus में नेगेटिव मार्किंग होगी, मैथमेटिक्स है syllabus क्या होगा, कितने मार्क्स का और हमें कितने मिनट में इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद आती है हमारे पास हैंड सैलरी, इसके अंदर हमारे पास पूरी एक हैंड के अंदर कितनी सैलरी आएगी। उसके बाद जॉब लोकेशन आपके पास क्या रहने वाली है और आपके पास जॉब प्रोफाइल। तो दोस्तों हम अपने वीडियो को चालू करते हैं, पर आपसे एक रिक्वेस्ट है, जो हमारे इस यूट्यूब पे नया यूजर है या, या फिर वो यूजर्स जिन्होंने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है, तो दोस्तों सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मैं आपको मैं फिर बोल रहा हूं, हम ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं, आपके पास नोटिफिकेशंस नहीं पहुंच जाएगा, नहीं पहुंच पाएगा, आप इसको मिस कर देंगे। तो दोस्तों सबसे पहले अपन डिस्कस करते हैं आपकी जॉब जॉब लोकेशन क्या रहने वाली है। दोस्तों इसकी जॉब लोकेशन रहने वाली है आपकी दिल्ली या फिर आपके पास इसका एन सी आर। जी हाँ दोस्तों, आपके पास एन सी आर या फिर दिल्ली आपकी पोस्ट रहने वाली है। जॉब प्रोफाइल दोस्तों इसकी बिल्कुल एक इक्विवेलेंट टू पुलिस की तरह जॉब नहीं होगी, आपके पास एज आ ये पुलिस की प्रोफाइल होगी, पर आपके पास आपके पास ऑफिस जॉब या फिर बार्बर जॉब या फिर कुक, आपके पास सफाई वाला, नाई, ये इस तरह की आपके पास जॉब रहेगी जिसके अंदर आप प्रोफेशनल्स रहेंगे। अब आती है दोस्तों सैलरी। सैलरी इनकी काफी हैंडसम सैलरी होती है जी, मान के चलिए अट्ठाईस से तीस हजार रुपए आप इजीली इसको गेट कर लेंगे। अब दोस्तों अब जो आपके बड़े बड़े टॉपिक्स आते हैं, एग्जाम syllabus किस तरह आपको तैयारी करनी है, एग्जाम पैटर्न आपका किस तरह रहने वाला है, एलिजिबल क्राइटेरिया क्या रहेगा, हम उसको एक एक करके दोस्तों डिस्कस करते हैं। जैसे आपको बता दें दोस्तों इसके अंदर क्या पोस्ट है। सबसे पहले आप देखेंगे इसमें वाटर कैरियर, आपका फिर ड्राफ्टरी, आपके पास गार्डनर, वॉशरमैन, कॉबलर, कुक, आपके पास हाइजीनिस्ट, आपके पास बार्बर, उसके बाद कारपेंटर, उसके बाद ऑफिस मेंटेनेंस, इस तरह की दोस्तों के पास पोस्ट रहने वाली है। दोस्तों मैं आपको एक चीज और बता दूं, इसके अंदर आपके पास कोई भी फिजिकल नहीं होने वाला, क्योंकि ये ग्रुप सी की वैकेंसी है। इसमें ना तो कोई आपके पास कोई रनिंग होगी, ना कोई इसके अंदर आपके पास कोई फिजिकल होगा, ना कोई इसके अंदर आपके पास कोई पुशअप्स है, ना कोई इसके अंदर हाइट का कोई आपके पास झोल है। सिर्फ आपको इसके अंदर अपना एक रिटर्न पेपर क्लियर करना होगा। सेकंड दोस्तों इसके अंदर आपको अपनी कोई ट्रेड के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस होंगे, वो भी सिर्फ आपको ओनली टू ओनली पास करना है। तीसरा दोस्तों इसके बाद आपका हो जाएगा डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दोस्तों, और उसके बाद आपका सिलेक्शन। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया वैकेंसी है, जिसके अंदर ना आपके पास कोई रनिंग है, ना कोई फिजिकल है, ना कोई पुशअप है, ना कोई एज वेट का कोई लफड़ा। तो दोस्तों इसके अंदर हम देखते हैं जो आपकी जो ऑनलाइन फॉर्म है ये आपकी सात अक्टूबर से भरे जाएंगे, अभी फिल होने स्टार्ट नहीं हुए, अभी ओनली नोटिफिकेशन आया है। दूसरा दोस्तों आप देख सकते हैं जो उसकी लास्ट डेट होगी वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रहेगी। अभी अभी आपके पास एक चीज और बता दूं, हमारे पास एक महीने का टाइम होगा फॉर्म को फिल करने का। और दोस्तों इसके बाद इन्होंने एक आपकी एग्जाम डेट भी अनाउंस कर दी है जो फरवरी दो हज़ार तेईस के अंदर रहने वाली है। तो दोस्तों काफ़ी कम टाइम होगा, हमको अपने बिल्कुल स्ट्रेटेजी के साथ इसको तैयारी करनी पड़ेगी। आपके साथ मैं पूरा एक तरीके का syllabus पूरा शेयर करने जा रहा हूँ कि आपके पास syllabus रहेगा, क्या आपके पास इसकी जो है मार्किंग स्कीम्स रहेगी, क्या आपको इसमें नेगेटिव है, क्या आ, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी, हमें क्वेश्चंस किस तरह आपको अटेम्प्ट करने होंगे, ये सारा हम अभी डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। तो अभी आप देख सकते हैं आपकी जो फीस है इसमें जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस की सौ रुपये रहेगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी सौ रुपये फीस रहने वाली है। जो S T, S S T, S C, P H, physical handicap female है, इनकी कोई भी फीस नहीं है, ये आपके लिए फ्री है। अब बात करें दोस्तों तो आपको इसमें ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू चालान कर सकते हैं। वो कैसे होगा, net banking, debit card, credit card और एक बैंक चालान। आप दोस्तों आपके पास जो मोड हो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों सारे बैंक आपके इंक्लूड होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं इसके अंदर जो मेन है आपकी एज लिमिट क्या है। जी हाँ दोस्तों, इसमें रहने वाली अट्ठारह से सत्ताईस साल, मतलब मिनिमम आपकी रहेगी अट्ठारह और आपके पास मैक्स होनी चाहिए आपके पास कितनी, सत्ताईस। और दोस्तों ये किसके लिए, अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए। अगर आप एस टी, एस सी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो ओ बी सी में आपकी हो जाएगी तीस। तो आप मान के चलिए अगर आपके पास अट्ठाईस है तो अट्ठाईस और तीन कितने हो जाएंगे आपके पास, अट्ठाईस तीस मतलब थर्टी वन ईयर्स हो जाएंगे। उसी तरह आपके पास एस सी आपके मिला के पाँच किया जाएगा तो आपके पास थर्टी थ्री तो थर्टी फोर हो जाएगा। एस टी देखेंगे थर्टी तो वो आपके थर्टी फाइव। अगर आप उसके अंदर ओ बी सी है तो आपके पास वही थर्टी फाइव ईयर्स चला जाएगा। अगर आप ओ बी सी है तो आपके पास थर्टी एट चला जाएगा। जिसमें आप विडो, डाइवोर्सी या फिर जुडिशियल सेपरेट अगर वुमेन्स हैं जो अपने हस्बैंड से दूर रह रखी हो, पर वो कैटेगरी कौन सी अनरिजर्व में आ रही हो, मीन्स आपके पास जनरल कैटेगरी हो। उसी तरह ओ बी सी होगी तो उनकी थर्टी एट हो जाएगी। अगर दोस्तों आप एस टी एस सी में आते हैं तो आपके पास चालीस चालीस वो एज आपकी हो जाएगी। सेकंड दोस्तों सबसे बड़ी बात है इसके अंदर टेंथ क्वालिफिकेशंस मांगी गई है। ना इन्होंने आपके पास कोई ट्वेल्थ बोल रखा है, ना आपके पास कोई इन्होंने कोई ग्रेजुएशन बोला, ना इन्होंने कोई आपके पास फिजिकल बोला। ओनली टेंथ पास पे आपके पास सिलेक्शन होने जा रहा है।
अब दोस्तों इसमें देखते हैं कि आपके पास कैसा आपका एग्जाम पैटर्न रहने वाला है। दोस्तों आपके पास ये देखा जाएगा तो आपके पास तीन चरणों में आपके पास आपके क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें फर्स्ट होगा रीजनिंग, सेकंड होगा न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और थर्ड पे होगा आपके पास general awareness and current affairs. जी हाँ दोस्तों, रीजनिंग आपके पास ओनली टेंथ क्लास तक की एलिमेंट्री रहने वाली है। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड वो भी आपके पास टेंथ क्लास तक के नॉर्मल एप्टीट्यूड रहेगा। उसके बाद जनरल अवेयरनेस, दोस्तों वो जनरल अवेयरनेस है जो हमने आज तक अपने आसपास, जो अपने अराउंड के अंदर हम उसको डेली ऑब्जर्व करते हैं, चाहे आपके पास करंट्स हो, चाहे वो न्यूज़ हो, चाहे वो आपके पास कोई भी हो, वो आपके क्वेश्चंस रहेंगे। तो आप रीजनिंग देख सकते हो पच्चीस क्वेश्चन, इसके पच्चीस मार्क्स, मतलब कि आपका एक क्वेश्चन एक मार्क का तो पच्चीस, ऐसी तरह के बाद न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड पच्चीस क्वेश्चंस आपके वही एक मार्क के टोटल मिला के आपके पच्चीस, जनरल अवेयरनेस आपके पचास क्वेश्चन तो आपके वही टोटल मार्क्स पचास। अगर ओवरऑल टोटल देखा जाए तो हंड्रेड क्वेश्चन आपके हंड्रेड मार्क्स, और कितने मिनट्स में करने होंगे दोस्तों, ninety minutes, means one hour thirty minutes के अंदर आपको ये पेपर सॉल्व करने का टाइम मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बाद आपका क्या पेपर लगेगा। आपका लगेगा ट्रेड टेस्ट। ट्रेड टेस्ट के बाद या कह दो या इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा। अब आपके दिमाग में आ रही होगी what is qualifying nature, qualifying nature होता क्या है। दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं, क्वालिफाइंग नेचर में वो होता है जैसे आपका बीस नंबर का है तो सिर्फ आपको दस नंबर ही आपको इसमें लाके, या फिर आपको चालीस परसेंट मान के चलेंगे तो आठ नंबर लाके इसको पास करना होता है। दोस्तों पेपर इतना टफ नहीं आता है, आपको इसमें कोई, कोई आपको इतनी तैयारी करने की जरूरत नहीं है। आपको मैं इसमें एक चीज और बता दूं, इसमें आपके क्वेश्चंस किस तरह आपके पास रहने वाले हैं। तो सबसे पहले अपन एक मैथमेटिक्स का देख लेते हैं, जो हमारा न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड था, जो आपका फर्स्ट पेपर लगने वाला है। दोस्तों इसमें क्या क्या क्वेश्चंस आएंगे आप देख सकते हो, न्यूमेरिकल नंबर सिस्टम और एक आपका कंप्यूटेशन ऑफ होल नंबर्स। जी हाँ दोस्तों, ये आपका टॉपिक्स होंगे। Fundamental of arithmetic operations, arithmetic operation कौन कौन से हो गए, प्लस माइनस डिवाइड, एक आपके पास मल्टीप्लिकेशन, जिस जिस तरह अपने पास हम बोर्ड मास को सॉल्व करते हैं। सेकंड आपके पास L C M S T F, H C F, इसमें least common multiplication and highest common factors, उसके बाद percentage, averages, ratio and proportions, decimals and fractions, then आपके mensurations, time and work, simple interest, time and distance, interest, profit and loss and then आपका डिस्काउंट। दोस्तों आपका ये टॉपिक रहने वाला है। सेकंड अगर आप इसमें देखेंगे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, ये आपका सेकंड पेपर आ गया। इसमें आपके पास क्या रहेगा, स्पेस विजुअलाइजेशन, then आपका एनालॉजी, then आपका डाइस, then आपका नंबर सीरीज, then आपके पास वेन डायग्राम, then आपका मैथमेटिकल ऑपरेशंस, फिर आपका मिसिंग नंबर्स, then आपका मिरर, then आपका सिलोजिम्स, then आपका सिटिंग अरेंजमेंट, उसके बाद आपका direction senses, age confusions, describing, making visual memories, analysis and judgement, relationship concept, concept, discriminative observations, similarities and differences, problem solving and आपका फिगर क्लासिफिकेशन। ये आपके पास सेकंड पेपर है जिसके अंदर जनरल इंटेलिजेंस। अब आता है हमारे पास करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स में फ्रेंड्स क्या रहेगा, आप आप देख सकते हैं। पहले आपका करंट अफेयर्स में पूरा आपका इंडिया एक आपका नेशनल, एक आपका इंटरनेशनल, आपके पास ये सारे आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। सेकंड आपके पास हिस्ट्री, जो आपके पास स्पेशली आपके पास मॉडर्न हिस्ट्री की नॉलेज, जियोग्राफी जिसमें आपके पास पूरा अपना geographical area, rivers, states, minerals इसकी जानकारी, कल्चर्स आपका क्या कल्चर है अपने इंडिया का, स्टैटिक जीके इसको हम रूट जीके भी कहते हैं, वो हमें पता होनी चाहिए। स्पोर्ट्स, डेली स्पोर्ट्स में भी क्या चल रहा है। Then आपका इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स में हमारी क्या आर्थिक स्थिति है, हमारे पास कौन कौन से बैंक है, क्या इनके अभी सी, क्या हमारे पास रिपो दर और क्या हमारे पास अभी चल रही है। Then आपके पास साइंटिफिक रिसर्च, जो हमारे पास रिसेंट अभी साइंटिफिक रिसर्च हुई है। Political and and Indian constitution, जी हमारे संविधान, हमारे संविधान किस तरह बना, कौन कौन से इंपॉर्टेंट संविधान के आर्टिकल्स हैं, वो हमारे सारे पता होने चाहिए। दूसरा बेसिक जनरल और साइंस, जी हाँ दोस्तों ये ओनली आपके पास टेंथ क्लास तक की बेसिक साइंस रहने वाली, जिसको हम सिर्फ नॉर्मल एलिमेंट्री साइंस भी कह देते हैं। दोस्तों अब आता है आपके पास एमटीएस, जो आपको मैं ऊपर डिस्कस करके आया था, वो बीस नंबर के आपके पास क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो दोस्तों इसके अंदर सबसे पहले चलेगा जो हमारे कुक से उनको किस तरह के टास्क और क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उनसे पूछा जाएगा हमारे कुक से, मतलब कि एक खाने बनाने वाले से रिलेटेड आपके पास ट्रेड क्वेश्चंस होंगे। क्या क्या होंगे, knowledge of preparing Indian veg, भी आपको भी इंडियन वेज का खाना बनाने की नॉलेज है क्या, आपके पास न्यूट्रिशन वैल्यू आपको दालों के बारे में, वेजिटेबल के बारे में पता है क्या, आपको मेंटेनेंस, आपको इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स रखने की नॉलेज रखते हैं, उनके तीन तीन आपके मार्क्स हो गए। वॉशिंग यूटेंसिल्स, आपको बर्तन धोने की नॉलेज है, कैसे आप सफाई को, हाइजीनिक को मेंटेन करते हैं, मैनेज और कैसे आप एक खाने को सर्व करते हैं। तो दोस्तों उसी के अकॉर्डिंग आपके मार्क्स इसमें रहने वाले हैं। अगला आता है वाटर कैरियर, भाई आप किस तरह बर्तन धोते हैं, कैसे आप स्टोरेज करते हैं, कैसे क्लीनिंग हाइजीन बना के रखते हो। ऑपरेशन ऑफ वाटर कूलर्स, आप वाटर कूलर में किस तरह पानी भरते हो, क्या उसके ऑपरेशंस होते हैं, पानी भरने के कब ठंडा कब गर्म आता है, उसी तरह आपके पास किस तरह डेजर्ट कूलर के पैड चेंज करते हैं वगैरह वगैरह, आपके से नॉलेज टेस्ट। उसके बाद सफाई कर्मचारी, आपकी सफाई से रिलेटेड, आपके पास मोची, मोची से रिलेटेड, धोबी, आपका धोबी से रिलेटेड, आपके सारे क्वेश्चंस विद आपके मार्क्स। एक बार आपको इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि हमारे पास किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। Then आप दोस्तों देखते हैं मोची धोबी आपसे मैं डिस्कस कर चुका हूं। तो दोस्तों उसके बाद आपका कारपेंटर, इसी तरह आपका कारपेंटर का। तो दोस्तों मैंने आपसे पूरा एक तरीके का पूरा एक Delhi Police MTS का syllabus, मार्किंग स्कीम्स और दोस्तों आपके सारा मैंने डिस्कस कर लिया। आपको बिल्कुल इसके इसको ऐसे सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि मैंने कोई चीज़ आपसे लिए मिस कर दी है या फिर आपके लिए मैंने चीज़ को छोड़ दी है, तो दोस्तों आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जाके मेरे से पूछ सकते हो। मैं आपके लिए उसका डेफिनेटली आपके लिए बेस्ट से बेस्ट सॉल्यूशंस प्रोवाइड करूँगा। और दोस्तों एक चीज़ और, Delhi Police की काफ़ी अच्छी वैकेंसी है जो आपको एक दिल्ली और एनसीआर के अंदर मिलने वाली है।
तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। आप इसको अपने काफ़ी सारे दोस्तों के साथ शेयर करेंगे जिनको भी और नॉलेज चाहिए। आप हमारे इस बिल्कुल सेक्शन में जुड़ जाइए। आप मेरे को अपनी ट्रेड और अपने उसके बाद कमेंट सेक्शन में डालिए, हम आपके लिए उसके लिए और भी आपको सॉल्यूशंस प्रोवाइड करेंगे। तो, दो, तो दोस्तों तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए। मैं अगली बार आपके लिए फिर एक नई जानकारी, एक नया अपडेट और ऐसे आपके लिए रोचक जानकारियाँ लेके आता रहूँगा। तब तक के लिए दोस्तों दो, दोस्त टेक केयर, बाय।